हाँ जी। <clears throat> गुड इवनिंग रामनवमी की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। चलो जी, एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट बहुत सारे बच्चों का फोन आ रहा है, रिवीजन होगा कि नहीं होगा, हम आपके विश्वास पर बैठे हुए हैं, तो चिंता मत करो। जिन बच्चों का 2023 अभी वाला अटेम्प्ट है, उन लोगों के लिए रिवीजन क्लास मैंने जैसा बोला था, प्रॉमिस किया था, वो अनाउंसमेंट वो होने वाला है। रिवीजन की एक बात समझ लीजिए, रिवीजन जो होगा वो एक अप्रैल से ही होगा, जैसा मैंने बोला था। रिवीजन का टाइमिंग को लेकर इश्यू था, तो ये डिसाइड हुआ कि जो टाइमिंग होगा सुबह मॉर्निंग सात बजे, मॉर्निंग में सात बजे आपका रिवीजन वीडियो स्टार्ट होगा। बात यह थी कि लाइव क्लासेस होगी कि नहीं होगी, तो थोड़ा सा शेड्यूल चेंज हो रहा। लाइव क्लासेस नहीं होगी, रिकॉर्डेड होगी, रिकॉर्डेड ही होगी रिवीजन, पर लेटेस्ट होगी। उसमें मैं चैट्स जब आपकी होगी ना, इस तरह से डिजाइन किया गया, चैट्स हो गए, वहां मैं अवेलेबल हूं। आपका काम होगा कि जब आप रिवीजन वीडियो देखोगे, उसी दिन का टाइम रहेगा एक अप्रैल से रिवीजन वीडियो देखोगे तो चैट्स में डाउट्स पूछ सकते हो। मैं बताऊंगा, हो सकता है चैट्स में अगर मैं बता सकता हूं तो मैं बताऊंगा। दूसरी बात, जिनको सात बजे नहीं देखना, बाद में देखना, तो ये रिवीजन वीडियो रखा रहेगा। दोपहर में आप कभी भी क्लास देख सकते हो। कमेंट्स में डाउट्स जरूर लिखोगे या फिर मेरे नंबर पे मुझे डाउट्स मैसेज करोगे। उसकी वजह मैं बता रहा हूं ऐसा क्यों। मैं लाइव आऊंगा एक अप्रैल को, अगर मेरा डेरिवेटिव का रिवीजन है तो उसके जितने भी डाउट्स है आप उसी दिन कलेक्ट करके रखना। मैं रात में नौ बजे डाउट्स के लिए लाइव आऊंगा आपके पास, डाउट्स के लिए लाइव रहूंगा। जितने भी डाउट्स है, क्योंकि मुझे डाउट्स पहले से ही पता होंगे, तो मैं वो सब डिस्कशन करूंगा। और उस लाइव क्लासेस में सिर्फ डाउट्स के लिए, रिवीजन के लिए नहीं, उस डाउट्स क्लासेस में आप मुझसे आ, कुछ भी पूछ सकते हो, पक्का ये प्रॉमिस रहा। इट मीन्स डाउट्स के लिए फर्स्ट हमारा डेरिवेटिव है, डेरिवेटिव का रिवीजन रहेगा मॉर्निंग में। दिन भर आपके पास क्लासेस है, आप कभी भी देखिए, डाउट्स कलेक्ट कीजिए, मुझे व्हाट्सएप कीजिए। डाउट्स के लिए मैं नाइट में सात बजे, सात नहीं नौ बजे, नौ बजे डाउट्स डिस्कस कर लीजिए, टेंशन खत्म। दूसरी बात सर, डाउट्स के अलावा हमें क्वेश्चन पेपर, मतलब हम टेस्ट भी देना चाहते हो, हालांकि टेस्ट के लिए समय नहीं है आपके पास, पर फिर भी मैं आपको टेस्ट पेपर भी दे दूंगा। टेस्ट पेपर कब रहेगा? जब नौ बजे रात को मैं डाउट्स आपसे लूंगा, उसी के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको टेस्ट पेपर भी दे दूंगा। किस चीज का? डेरिवेटिव का। टेस्ट पेपर में वो जरूरी नहीं है कि जो रिवीजन में रहेगा मैं डालूंगा, जरूरी नहीं है। टेस्ट पेपर अच्छा रहेगा, अलग रहेगा। तो तैयार हो जाइए, क्लास रिवीजन एक तारीख से ही होने वाला है, रिकॉर्डेड ही होगा। रिकॉर्डेड ऐसा नहीं कि पहले का रिकॉर्डिंग डालूंगा, उसके लिए मैं इकतीस को रिकॉर्डिंग करूंगा और एक तारीख को अपलोड करूंगा, ठीक।
रिवीजन कौन कौन से चैप्टर का होगा, तो एक प्रॉपर शेड्यूल होना चाहिए, पर शेड्यूल मैं आपको यहीं बता देता हूं। लिख लो चाहो तो एक अप्रैल को होगा डेरिवेटिव, सेकंड को होगा interest rate risk management, third को होगा फॉरेक्स, फोर्थ को होगा हमारा इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट, फिफ्थ को होगा पोर्टफोलियो और सिक्स को होगा हमारा सिक्योरिटी वैल्यूएशन। सिक्योरिटी वैल्यूएशन। बस इसके अलावा मैं नहीं करवा पाऊंगा। इसके अलावा मर्जर है, कॉर्पोरेट वैल्यूएशन है, म्यूचुअल फंड है, छोटे छोटे चैप्टर, और मुझे पूरा विश्वास है कि आप खुद से कर लोगे या मेरे पुराने वीडियो यूट्यूब में डले हुए वहां से कर लोगे। एक चीज है सर, ये रिवीजन वीडियो यूट्यूब पर रहेगी या आप इसे हटा दोगे? यूट्यूब पर रहेगा, मैं अटे, आपके अटेम्प्ट तक ये यूट्यूब पर रहेगा अवेलेबल, तो आपको जब भी दिल करेगा आप देख सकते। यहां तक समस्याएं नहीं है, ठीक है। तो अब सर इसके नोट्स रिवीजन कैसे करवा रहे? एग्जाम ओरिएंटेड जिन्होंने क्लास ले रखा या जिन लोगों के पास बुक्स है उनको चिंता वाली बात नहीं है, मैं आप ही की बुक से आप ही की कॉपी से रिवीजन करवाने वाला हूं। पर ऐसे बच्चे जो मेरे बच्चे नहीं है उनके लिए, या रिवीजन जिससे भी होने वाला, सर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रिवीजन किससे होने वाला, उसके लिए मैं डिस्क्रिप्शन में आपको इसी वीडियो के नीचे जाओगे तो डिस्क्रिप्शन में आपको पीडीएफ मिल जाएगा, जो मैं रिवीजन लेने वाला हूं ना उसका पीडीएफ। लेकिन वो कितने चैप्टर्स का मिलेगा? वो टोटल चार चैप्टर्स का मिलेगा। आप चाहो तो उसका प्रिंट आउट ले लीजिए। बचे हुए दो चैप्टर का जब मैं पहला रिवीजन डालूंगा तो उसी के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एक्चुअली ये अभी तैयार हो रहा है, ठीक है, पर आप लोगों के बड़े सारे क्वेश्चंस आ रहे थे बार बार, आप लोगों को टेंशन था रिवीजन होगा कि नहीं होगा, इसी वजह से मैं आज आया। तो अब सीधा हम एक अप्रैल को मिलेंगे सुबह सात बजे, जहां मैं आपको रिवीजन करवाऊंगा। पहला चैप्टर डेरिवेटिव्स रहेगा, ठीक है, और डेरिवेटिव तो यूट्यूब में सारी क्लासेस डली हुई है, एग्जाम ओरिएंटेड, तो आपके लिए फायदे की बात है कि आपको सब कुछ पता है, बस आपको उठाकर रिवीजन करना। मर्जर के लिए और म्यूचुअल फंड के लिए प्लीज आप मुझे कमेंट्स नहीं करोगे कि सर ये भी चाहिए, ये मैं नहीं दे पाऊंगा। मेरे पुराने वीडियो है उसी से आप कर लीजिएगा। Thank you so much. फिर से रामनवमी की शुभकामनाएं। मिलते हैं एक तारीख को। Thank you.